Hey welcome back to the video. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 15,000 के रेंज में आने वाले कुछ अच्छे 5G smartphone के बारे में। रिसेंटली ही 15,000 के रेंज में भी कई सारे 5G phone launch हुए हैं, तो उन्हीं में से हमने आपको बताया है top 5 best 5G smartphone, जो कि आपको मिल जाएगा 15,000 के आसपास। ये पांचों ही value for money smartphone होने वाला है, जहां पर प्राइस के हिसाब से अच्छे फीचर्स मिल जाएगा। जैसे कि पांच में से तीन स्मार्टफोन के अंदर कैमरे में ओएस का सपोर्ट होने वाला है, सुपर एमोलेड 120 हर्ट्ज वाला डिस्प्ले होगा और सभी फोन के अंदर पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर तो होगा ही, और भी कई सारे कमाल के फीचर्स देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे में फिलहाल अगर आपका बजट 15,000 के आसपास है तो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। और दोस्तों आपको समझने में थोड़ी सी आसानी हो इसलिए हमने इन पांचों स्मार्टफोन को ओवरऑल स्पेसिफिकेशन के बेसिस पर रैंकिंग किया है। हाँ, आपके हिसाब से अलग रैंकिंग हो सकती है। खैर हम शुरू करेंगे लास्ट के नंबर से, नंबर फाइव से। एंड नंबर फाइव पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है इस फोन में आपको मिलेगा up to twelve G B RAM and two fifty six G B storage, वो भी पंद्रह हजार के नीचे। वैसे देखा जाए तो ये एक ऑलराउंडर पैकेज है। मैं बात कर रहा हूँ Moto G fifty four five G के बारे में। फिलहाल ये फोन आपको तेरह से चौदह हजार के बीच में ही मिल जाएगा एंड इस रेंज में देखोगे तो अच्छा पैकेज है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो इस फोन का back panel P M M M material से बना हुआ है, which is slightly better than the plastic. 8.9 mm की थिकनेस है एंड 192 ग्राम वेट है। I P fifty to की रेटिंग भी मिल जाती है। Overall design and build quality solid रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलता है डॉल्बी एटमॉस वाला एंड स्पीकर की आउटपुट बहुत ही अच्छी है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब दो फाइव जी सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर अवेलेबल है। Out of the box Android thirteen मिलता है बेस्ड ऑन my you x. इस फोन को वन ईयर तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड थ्री इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। इसके साथ ही कुछ मेन फीचर्स के बारे में बात करें तो 6000 मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी लगी हुई है जो कि सपोर्ट करती है 33 वाट फास्ट चार्जिंग को। नॉर्मल यूज में एक दिन से ज़्यादा का बैटरी बैकअप आसानी से दे देगा ये फोन आपको। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.5 इंचेस की full H D plus I P S display जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है और 600 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले अच्छा है, मूवीज वगैरह देखने के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा क्योंकि स्टीरियो स्पीकर काफ़ी अच्छी है। कैमरा की बात करोगे तो पीछे की तरफ दो कैमरा है जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और ये ओ I S support के साथ भी आता है। और सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड और मैक्रो कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एच डी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल का कैमरा है, इस कैमरे से भी फुल एच डी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। मेन कैमरा काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है। ओ I S होने की वजह से लो लाइट फोटोग्राफी भी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है brand new MediaTek Dimensity 7020 वाला 5G chipset. ये चिपसेट सिक्स एन एम पर बना हुआ है, साढ़े चार लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में ही U F S two point two वाला storage, N L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल यूज में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। काफ़ी कैपेबल चिपसेट यूज किया गया है। लॉन्ग सेशन तक गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं बजट के हिसाब से।
कनेक्टिविटी की बात करें तो ये फोन 14 5G बैंड्स का सपोर्ट करता है, 4G प्लस का सपोर्ट है, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.3 वर्जन का सपोर्ट है। बात करें प्राइस के बारे में तो करंटली आठ एक सौ अट्ठाईस के लिए लगभग चौदह हज़ार रुपये है और हज़ार रुपये तक का बैंक डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो ये एक कंप्लीट पैकेज है। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। बात कर लेते हैं अपने अगले स्मार्टफोन के बारे में। तो नंबर फोर पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन का डिजाइन काफी प्रीमियम रहने वाला है एंड इस लिस्ट का सबसे न्यू फोन भी है। इस फोन का नाम है Realme 12 5G। पंद्रह हजार के आसपास ये फोन भी आपको मिल जाएगा। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज प्रीमियम रहेगा ये फोन। सिर्फ 7.7 mm की थिकनेस है, मतलब पतला फोन है ये एंड 186 ग्राम वेट है। साथ में ही IP54 की रेटिंग भी मिल जाती है। Overall design and build quality अच्छा रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है जिसकी आउटपुट अच्छी है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 14 मिलता है बेस्ड ऑन Realme UI 5.0 और फ्यूचर में टू प्लस थ्री इयर्स का एंड्रॉइड अपडेट भी दिया जाएगा। और प्ले स्टोर से ओ डायलर डाउनलोड करके चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं इस फोन के अंदर। चलिए अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो 5000 मिली एम्पियर की बैटरी दी गई है और साथ में ही 45 वोल्ट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। नॉर्मल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप आसानी से मिल जाएगा। डिस्प्ले की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.72 इंचेस की full H D plus I P S display जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है एंड अप टू 950 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज अच्छा रहेगा। एमोलेड पैनल तो नहीं है लेकिन स्टीरियो स्पीकर है एंड काफी ब्राइट भी है, तो कंटेंट वॉचिंग के लिए भी सही है। कैमरा की बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा है जिसमें से प्राइमरी सेंसर 108 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और ये डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 8 मेगापिक्सल का कैमरा है, इस कैमरे से भी फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इस फोन का मेन कैमरा काफी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है। डे टू डे यूज के लिए कैमरा अच्छा रहेगा। वैसे अल्ट्रा वाइड लेंस होता तो और भी अच्छा रहता। खैर परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो इस फोन में लगा हुआ है MediaTek Dimensity 6100 वाला plus 5G chipset, six N M base processor है, 4 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में ही UFS 2.2 वाला स्टोरेज और LPDDR4X वाला रैम है। सो नॉर्मल यूज में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। मीडियम लेवल की गेमिंग वगैरह कर सकते हैं प्राइस के हिसाब से। कनेक्टिविटी की बात कर लेते हैं तो नौ 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है ये फोन। 4G प्लस का सपोर्ट अवेलेबल है, डुअल बैंड वाईफाई दिया गया है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है। प्राइस की बात करें तो सिक्स वन ट्वेंटी एट के लिए सेवनटीन थाउजेंड रुपीज है, लेकिन जैसे आप बाय नाउ पर क्लिक करोगे तो इस फोन का प्राइस 15,000 के आसपास हो जाएगा। कुल मिलाकर 2,000 का कूपन दिया गया है और बैंक डिस्काउंट तो होगा ही अलग से। तो 17,000 के आसपास तो ये फोन थोड़ा सा ओवर प्राइस रहेगा, लेकिन 15,000 के आसपास मिलता है तो चेकआउट कर सकते हैं। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स।
चलिए बात कर लेते हैं तीसरे नंबर के स्मार्टफोन के बारे में। तो दोस्तों नंबर थ्री पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहने वाला है और देखा जाए तो ये भी एक ऑलराउंडर पैकेज है। इस फोन का नाम है Samsung Galaxy F34 5G। फिलहाल ये फोन भी आपको पंद्रह हजार के नीचे ही मिल जाएगा एंड इस प्राइस पॉइंट पर यह भी एक वैल्यू फॉर मनी फोन कहा जाएगा। चलिए जल्दी से जानते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज सिंपल सा है लेकिन स्टडी रहेगा। कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। 8.8 mm की थिकनेस एंड 208 ग्राम वेट है, तो स्लाइटली हैवी रहेगा ये फोन। बाकी डिजाइन वगैरह ठीक ठाक मिल जाएगा आपको। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो सिंगल स्पीकर मिलता है जिसके आउटपुट ठीक है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन मिलता है। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर अवेलेबल है। Out of the box Android 13 के साथ आता है ये phone, based on One UI 5.1। अच्छी बात यह है कि इस फोन को फोर इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड फाइव इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। और सैमसंग का फोन है तो ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी मिल जाएगा बिना अनाउंसिंग वाला। अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो 6000 मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी लगी हुई है और साथ में ही 25 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो बैटरी को चार्ज होने में थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन बैटरी बैकअप अच्छा रहेगा, एक दिन से ज़्यादा का बैटरी बैकअप दे देगा। वैसे ध्यान रहे बॉक्स के अंदर अडेप्टर नहीं मिलेगा। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.5 इंचेस की full H D plus super AMOLED display जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है एंड थाउजेंड नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले वाइज अच्छा रहेगा। पैनल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है लेकिन साइड के बेजल्स वगैरह थोड़े से ज़्यादा है। कैमरा की बात करें तो बैक साइड में तीन कैमरा है जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है जो कि OIS सपोर्ट के साथ भी आता है। सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड के लिए है। बाकी 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा भी मिल जाएगा। रियर कैमरे से 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 13 मेगापिक्सल की सेल्फी है। इस कैमरे से फुल एचडी में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओवरऑल इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहने वाला है। वैसे भी कंप्लीट कैमरा सेटअप मिल रहा है, 4K video recording का ऑप्शन भी है, तो कैमरा से आपको ज़्यादा निराशा नहीं होगी। अंडर ट्वेंटी थाउजेंड कैमरा के लिए भी इस फोन को चेकआउट करा जा सकता है। परफॉर्मेंस की बात करोगे तो इस फोन में लगा हुआ है सैमसंग का ही एक्सिनोस 1280 वाला 5G chipset जो कि फाइव एन एम पर बना हुआ है। पाँच लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में ही U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल यूजेस में परफॉर्मेंस से आपको ज़्यादा इशू नहीं होगा। कैजुअल गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं, लेकिन हैवी यूज करने पर यह फोन हल्का फुल्का लैग वगैरह कर सकता है और हीट भी कर सकता है। कनेक्टिविटी की बात करें तो बारह फाइव जी बैंड्स को सपोर्ट करता है ये फोन, फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.3 वर्जन का सपोर्ट है। ऑल्सो एन एफ सी भी है। प्राइस की बात करें तो फिलहाल सिक्स वन ट्वेंटी एट के लिए फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ है। साथ में ही बैंक डिस्काउंट वगैरह तो मिल ही जाएगा आपको। ये रहे pros and cons. Guys number two पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये फोन मल्टीमीडिया के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। खैर इस फोन का नाम है Poco X6 Neo 5G। ये फोन भी रिसेंटली लॉन्च हुआ है और पंद्रह हजार के आसपास मिल जाएगा। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज अच्छा रहने वाला है, हालांकि कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। सिर्फ 7.7 mm की थिकनेस है, मीन्स पतला फोन है ये। एंड 175 ग्राम वेट है, तो वेट भी ज़्यादा नहीं है। IP54 की रेटिंग भी मिल जाती है। तो overall design and build quality अच्छा रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो ये फोन सिंगल स्पीकर के साथ आता है, जिसकी आउटपुट ठीक है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 13 मिलता है बेस्ड ऑन MIUI 14। और हाँ, टू प्लस फोर ईयर्स का एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा फ्यूचर में। एंड कस्टम डायलर मिलता है, मतलब चुपके से कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं आप। अब बात करते हैं कुछ मेन फीचर्स के बारे में। तो 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी है और साथ में ही 33 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। नॉर्मल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। डिस्प्ले की बात करते हैं, जो कि इस फोन का सबसे बेस्ट पार्ट रहेगा। जी हाँ, इस फोन में लगा हुआ है 6.67 इंचेस की full H D plus ten bit वाला सुपर एमोलेड डिस्प्ले, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है और 1000 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। सो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज बहुत ही कमाल का रहेगा ये फोन। साइड के बेजल्स वगैरह ना के बराबर है। प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा डिस्प्ले है। कंटेंट वॉचिंग के लिए अच्छा रहेगा। कैमरा की बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा दिया गया है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 108 मेगापिक्सल का है और साथ में ही 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा भी है। तो अल्ट्रा वाइड लेंस नहीं है। रियर कैमरे से फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है। इस कैमरे से भी फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इस फोन का overall camera performance decent type या फिर अबव एवरेज टाइप का रहेगा। डे लाइट में कुछ सिनेरियो में ठीक ठाक परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है रियर कैमरा। फ्रंट कैमरे में इंप्रूवमेंट की जरूरत है। वहीं परफॉर्मेंस के लिए इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 6080 वाला 5G chipset, जो कि 6 एन एम पर बना हुआ है। 4 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में ही UFS 2.2 वाला स्टोरेज और LPDDR4X वाला रैम है। तो डे टू डे टास्क में परफॉर्मेंस आपको इशू नहीं होगा। कैजुअल लेवल की गेमिंग वगैरह भी कर पाएंगे। कनेक्टिविटी के लिए इस फोन में 7 5G बैंड्स का सपोर्ट दिया गया है, 4G प्लस का सपोर्ट है, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.3 वर्जन का सपोर्ट है। ऑल्सो आयर ब्लास्टर भी है। प्राइस की बात करें तो एट वन ट्वेंटी एट के लिए 16,000 रुपीज़ है। एडिशनली 1000 से 2000 का बैंक डिस्काउंट भी मिल जाएगा आपको। तो चेकआउट कर सकते हैं, प्राइस के हिसाब से ठीक पैकेज है। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। चलिए बात कर लेते हैं अपने लास्ट स्मार्टफोन के बारे में। तो गाइस नंबर 1 पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये एक परफेक्ट ऑलराउंडर पैकेज है अपने प्राइस पॉइंट पर। जी हाँ, इस फोन का नाम है Vivo T2 5G। थोड़ा सा पुराना फोन जरूर है, लेकिन अभी ये फोन आपको 15,000 के आसपास ही मिल जाएगा। एंड इस प्राइस पॉइंट पर अच्छा फोन है, चाहे वो कैमरा, डिजाइन, डिस्प्ले या फिर बैटरी बैकअप हो, सारे फीचर सही है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज काफी अच्छा रहने वाला है। ध्यान रहे कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। सिर्फ 7.8 एम एम की थिकनेस है, मतलब काफी पतला फोन है। एंड 172 ग्राम वेट है, तो वेट भी बहुत कम है। साथ में ही IP54 की रेटिंग भी है। तो ओवरऑल डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो सिंगल स्पीकर मिलता है जिसकी आउटपुट अच्छी है और हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब दो 5G सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। अच्छी बात यह है कि बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। फन टच OS 13 पर रन करता है ये phone, which is based on Android 13। इस फोन को 2 इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड 3 इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। बाकी ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी दिया गया है बिना अनाउंसिंग वाला। चलिए इसके साथ ही कुछ मेन फीचर्स भी जानते हैं जल्दी से। तो 4000 थाउजेंड 500 मिली की बैटरी लगी हुई है, जो कि सपोर्ट करती है 44 वोट फास्ट चार्जिंग को। तो थोड़ी सी छोटी बैटरी है, लेकिन फिर भी एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगा ये फ़ोन आपको। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.38 इंचेस की full H D plus super AMOLED display, जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है और 1300 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस दी गई है, तो काफ़ी ब्राइट रहेगा डिस्प्ले। ओवरऑल डिस्प्ले काफ़ी सही है, पैनल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, कॉम्पैक्ट साइज का डिस्प्ले है, बाकी मल्टीमीडिया कंजप्शन के लिए अच्छा रहेगा। कैमरा की बात करोगे तो पीछे की तरफ दो कैमरा है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है और ये OIS सपोर्ट के साथ भी आता है। साथ में ही सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है, जो कि डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एचडी में 60 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है, इस कैमरे से 1080p में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा प्राइस के हिसाब से। मेन कैमरा काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है लगभग हर सिनेरियो में। एंड OIS होने की वजह से लो लाइट फोटोग्राफी भी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है स्नैपड्रैगन 695 वाला 5G chipset, 6 nm पर बना हुआ है, 4 लाख से ऊपर अंतुतु स्कोर आता है। साथ में UFS 2.2 वाला storage and LPDDR4X वाला रैम है। तो नॉर्मल यूज में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। इवन आप मीडियम सेटिंग में गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं लॉन्ग सेशन तक। गेमिंग के लिए भी अच्छे से ऑप्टिमाइज कर रखा है वीवो ने इस चिपसेट को। कनेक्टिविटी की बात करें तो ये फोन 6 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है, 4G प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.1 वर्जन का सपोर्ट है। फाइनली बात करें प्राइस के बारे में तो फिलहाल सिक्स वन ट्वेंटी एट के लिए सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ है और हज़ार से दो हज़ार का बैंक डिस्काउंट भी मिल जाएगा। इसी फ़ोन की जगह आप iQOO G seven S five G को भी बाय कर सकते हैं, दोनों फ़ोन सेम है, तो जो भी आपको सस्ता मिले उसे आप चेकआउट कर सकते हैं। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। तो दोस्तों यही थे top 5 best 5G smartphone, जो कि आपको मिल जाएगा 15000 के समथिंग। प्राइस हमेशा ऊपर नीचे होती रहती है, तो इस बात का आप ध्यान रख सकते हैं। कुछ भी डाउट और कंफ्यूजन रह गया है तो आप कमेंट कीजिए, और वीडियो कैसा लगा अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। इसके साथ ही हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं आप।